हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का SACHI KI RASoi में। आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही सॉफ्ट और स्वादिष्ट मिठाई की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया बनी है ये मिठाई और बहुत ही आसान तरीका है बनाने का। तो यहाँ पर देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट है ये मिठाई। तो हमने थोड़ा सा तोड़ कर दिखाया है यहाँ पर। और जब भी मीठा खाने का मन करे फ्रेंड्स, झटपट बनाकर खा सकते हैं इस मिठाई को। तो चलिए हम देख लेते हैं कैसे बनाते हैं। तो इसको बनाने के लिए हम ले लेंगे यहाँ पर चने। तो ये भुने चने हैं, इसका छिलका हमने निकाल दिया है। और हमने लिया है यहाँ पर खांड। आप चाहें तो चीनी से भी बना सकते हैं इस मिठाई को, लेकिन मैंने हेल्दी बनाई है तो इसमें हमने खांड डाला है। और आप चाहें तो मिश्री या चीनी भी डाल सकते हैं इसमें। तो खांड जो होती है थोड़ी कम मीठी होती है, तो हमने थोड़ा ज़्यादा ही लिया है आधी कटोरी से। और हम ले लेंगे आधा कटोरी कोकोनट पाउडर या नारियल का बुरादा बोल सकते हैं, तो हमने आधी कटोरी ली है। और आधी कटोरी ही लेना है फ्रेंड्स यहाँ पर ये मिल्क पाउडर। तो जितना हमने कोकोनट पाउडर लिया है उतना ही लेना है मिल्क पाउडर। इसको साइड में रखते हुए हम ले लेते हैं ये चने जो हमने पहले दिखाए हैं, इसको हमें पीस लेना है। तो हमने डाल दिया है इसको मिक्सी जार में। और इसमें पानी वानी कुछ नहीं डालना है फ्रेंड्स, कुछ भी नहीं डालना है, सूखा इसे हमें पीस लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं। और अब हम इसको साइड में रखते हुए ले लेते हैं मिक्सिंग बोल। और हम डालेंगे इसमें लगभग चार से पाँच चम्मच दूध। तो आप चाहें तो यहाँ पर मलाई का भी यूज कर सकते हैं, मलाई डाल सकते हैं। तो मैंने दूध डाला है, इस दूध में मलाई भी मिक्स है, तो थोड़ा इसको हम मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड्स। मैंने मलाई अलग से निकाली नहीं है, इस दूध में मलाई भी है, तो हमने ऐसे ही डाल दिया है इसमें। तो लगभग चार से पाँच चम्मच ये दूध है। और हम डाल देते हैं इसमें थोड़ा सा फूड कलर। तो ये येलो फूड कलर है, इससे कलर बहुत ही बढ़िया आएगा, देखने में अच्छी लगेगी मिठाई। तो इसी तरह से हमने इसको मिक्स कर दिया है। अब डाल देते हैं हम इसमें खांड। तो पहले हम खांड को डालकर इसी तरह बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से बनाएंगे फ्रेंड्स मिठाई, सच में बहुत ही बढ़िया और टेस्टी बनेगी और बहुत ही आसानी से बन जाती है झटपट। जब भी कभी मन करे खाने का तो आप इस तरीके से बनाकर खा सकते हैं। तो खांड हमने इसी तरह से मिक्स कर दिया है। और अब हम ले लेते हैं ये कोकोनट पाउडर, तो हमें इसमें डाल देना है। आप चाहें तो इसको हल्का सा पीस कर डाल सकते हैं, हमने इसको ऐसे ही डाला है। और हम डाल देंगे इसी में ये मिल्क पाउडर।
तो इसको भी हम इसी तरह डाल देते हैं। डालकर हम दोनों को मिक्स कर लेते हैं पहले। और इसमें किसी भी ब्रांड का मिल्क पाउडर डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो हमने इसी तरह से डाल दिया है मिल्क पाउडर और इसमें हमने घी का बिल्कुल यूज नहीं किया है, हमने बिना घी से बनाई है ये मिठाई। तो इसी तरीके से चलाते हुए हम थोड़ा सा इसको मिक्स कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिलता रहे। और हमने इसी तरीके से बढ़िया इसको मिक्स कर लिया है। अब हम डाल देते हैं इसमें जो हमने चने पीस कर रखे थे। तो इसको थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालेंगे, एक बार में नहीं डालना है। पहले थोड़ा सा हम डालकर इसको मिक्स कर लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा और डालते हैं। तो थोड़ा-थोड़ा करते हुए डालेंगे तो बढ़िया बराबर ये मिक्स हो जाएगा। जब सूखा रहेगा तो हम थोड़ा सा दूध डालकर इसमें और हम मिक्स कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा सा दूध भी डालना है फ्रेंड्स, अगर ज़रूरत पड़ेगी तब। तो हमने सारा जो चने थे उसको हमने डाल दिए हैं इसी तरह। और ये बिल्कुल परफेक्ट है डो, हमने अलग से दूध नहीं डाला है इसमें। जो हमने पहले दूध डाला है उतने में ही बढ़िया आसानी से मिक्स हो गया है। और इसको थोड़ा सा मसलते हुए इसी तरह हम इसका रोल बना लेंगे। तो आप यहाँ पर कोई भी शेप दे सकते हैं फ्रेंड्स, कैसे भी आप अपनी पसंद की मिठाई बना सकते हैं। तो हमने इसको ऐसे रोल कर दिया है और इसको हम फॉइल पेपर में ऐसे बढ़िया इसको रोल करते हुए इसको थोड़ा सा लपेटते हुए इसको हम रख देते हैं फ्रिज में। तो इसको इसी तरह हम रोल बढ़िया करके और लगभग दो घंटे तक रख देते हैं फ्रिज में। उसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। आप दो से तीन घंटे तक इसको रख सकते हैं। मैंने लगभग दो घंटे तक ही रखा था। अब इसको हम निकाल लेते हैं। तो ये बढ़िया परफेक्ट बिल्कुल जम गया है। तो इसी तरीके से हमने इसको निकाल लिया है। आप चाहें तो इसको ऐसे ही काट सकते हैं। हमने थोड़ा सा इस पर सिल्वर पेपर लगा दिया है। तो सिल्वर पेपर लगाने से फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी दिखती है मिठाई, और ऐसा कुछ नहीं है, आपको पसंद है तो लगा सकते हैं, नहीं तो स्किप करें। तो हमने इसी तरीके से इस पर लगा दिया है। उसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इसका जो पेपर है हम इसको निकाल कर अलग कर देते हैं। उसके बाद हम इसको काट लेते हैं। तो हमने इसी तरह इसको रख लिया है। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। तो इसी तरह से हम इसको काट लेंगे। बहुत ही आसानी से कट जाती है ये।
तो हमने सारे पीसेस इसी तरह काट कर अलग-अलग हम रख देंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसको काट लिया है और काटते हुए इसको हम रख लेते हैं प्लेट में। तो यहाँ पर देख सकते हैं सारे पीसेस बहुत ही बढ़िया दिख रहे हैं। इसको हम रख लेते हैं प्लेट में। तो फ्रेंड्स, बिल्कुल गैस जलाने की ज़रूरत नहीं है इसमें, बिना गैस जलाए बन जाती है मिठाई और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने इसी तरीके से प्लेट में रख लिया है। उसके बाद हम थोड़ा गार्निश कर देते हैं पिस्ता से, इससे देखने में भी अच्छा लगेगा। तो हमने इसी तरह से बढ़िया इसको गार्निश कर दिया है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया दिख रही है मिठाई, सच में खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और साथ ही हेल्दी भी है। तो आप भी ज़रूर बनाएं इस मिठाई को। तो कैसी लगी मेरी ये मिठाई की रेसिपी फ्रेंड्स, कमेंट ज़रूर करें। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching.